Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब हमेशा की तरह बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं चूहा पकाने का एक ऐसा रामबाण सॉल्यूशन लेकर आई हूँ जिसका इस्तेमाल आप एक बार बना के कर लेते हैं तो देखते ही देखते घर से सारे चूहे गायब हो जाएंगे और दोबारा कभी लौट कर नहीं आएंगे। चाहे कितना भी ज़्यादा क्यों ना चूहा हो घर में, एक बार में ही यह हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देने वाली है। चूहा जिन घरों में होती है उन्हें काफ़ी सारी परेशानियाँ होती है, जैसे कि ये कपड़े कुतर डालते हैं, फर्नीचर ख़राब कर देते हैं। चूहा की वजह से घर में गंदगी बहुत होती है और जिस वजह से बदबू भी आती रहती हैं। कई बार तो ये फर्श पे बिल भी बना देते हैं जो देखने में अच्छा नहीं लगता है और उसी बिल में ये छुप के बैठते हैं और रात होने के बाद ये घर निकल के और उत्पात मचाते हैं। तो आज जो मैं रेमेडी बनाने वाली हूँ ये हंड्रेड परसेंट वर्क करती है। तो चलिए रेमेडी बना लेते हैं। इस रेमेडी को बनाने के लिए तीन चम्मच गेहूँ का आटा लेना है। आप बेसन भी ले सकते हैं, मैदा भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पे तीन चम्मच गेहूँ का आटा ली हूँ। आपको ज़्यादा जगहों पे रखना है, आप ज़्यादा भी ले सकते हैं, लेकिन तीन चम्मच अगर आप ले रहे हैं तो काफ़ी जगहों पे आप इसे भी रख सकते हैं। अब रखना है इसमें आधी चम्मच बेकिंग सोडा, जिसे मीठा सोडा भी बोलते हैं। ये हर तरह के कीड़े मकोड़े के साथ साथ चूहा को भी भगाने में मदद करती है। अब इसमें रखना है थोड़ा सा तंबाकू। तंबाकू बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए, ये हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक होती है, लेकिन चूहा को भगाने में ये बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। तो एक रुपये का पुड़िया आप मंगा सकते हैं और इस रेमेडी में जब आप रखेंगे तंबाकू को तो ये पावरफुल रेमेडी बनके तैयार होती है। अब इसमें रखना है एक फिनाइल की गोली और एक छोटा सा फिटकरी का टुकड़ा। अगर आपके पास फिटकरी का अगर पाउडर है तो वो भी आप ले सकते हैं, नहीं तो एक छोटा सा टुकड़ा ले लीजिए। अब हमें इसका पाउडर बनाना है। थोड़ा दरदरा भी पाउडर बनेगा तो चलेगा। एक बात का आपको ध्यान रखना है कि जब आप इस रेमेडी को बनाते हैं तो आप उसी बर्तन को यूज़ कीजिएगा जिसे आप खाने पीने में यूज़ नहीं करते हो। जो बेकार हो, अगर प्लास्टिक की कोई बर्तन हो तो आप वो ले लीजिएगा। अब मैं इसका पाउडर बना लेती हूँ। तो खलबट्टे में हम इसका पाउडर नहीं बनाएंगे, बस पेपर में आप इन सारी चीज़ों को लपेट लीजिए और किसी भी भारी चीज़ से इस तरह से कूट के आप पाउडर बना सकते हैं। तो खाने पीने का बर्तन का यूज़ नहीं कीजिएगा क्योंकि इसकी स्मेल जो है वो काफ़ी देर तक बर्तनों में रह जाती है और कुछ ऐसी भी चीज़ें हमें यूज़ करना है जिससे कि बर्तन ख़राब भी हो सकते हैं, तो इसलिए आप कोई बेकार सा बर्तन यूज़ कीजिएगा। अब इन सारी चीज़ों को हमें मिक्स कर लेना है। सारी चीज़ों को आटा में मिक्स करने के बाद अब हम इसमें रखेंगे एक चम्मच जितना अंदाज से हार्पिक। हार्पिक क्लीनिंग में यूज़ होती है, लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में केमिकल्स होते हैं और इसे थोड़ा सा जब हम आटे में मिक्स करेंगे तो ये इतना पावरफुल सॉल्यूशन बन के तैयार होगी। बस एक बार इस सॉल्यूशन को चूहा खा ले तो उसे बहुत ज़्यादा ही दिक्कत होगी और वो तुरंत घर छोड़ के भागेगी।
इस रेमेडी को बनाने से एक फ़ायदा ये होता है कि जैसे कई लोग चूहा से परेशान होकर दवाई दे देते हैं, पर वो दवाई तुरंत असर करता है और कई बार चूहा घर के अंदर ही छुप के मर जाते हैं और जिससे कि बहुत सारे अगर फर्नीचर घर में रखे हैं तो आपको सारे फर्नीचर को हटा के घर की साफ़ सफाई करनी होती है। लेकिन इस सॉल्यूशन को जब आप बना के देते हैं चूहा को खाने के लिए, चूहा खाती है तो वो तुरंत असर नहीं करता है, वो धीरे धीरे असर करता है, जिस वजह से चूहा को घर से भागने का मौका मिल जाता है। तो फिर वो घर के अंदर नहीं मरते हैं, तो इससे आपके काम भी नहीं बढ़ते हैं। तो आप थोड़ा सा पानी रखते हुए हमें इसका एक डो तैयार करना है। थोड़ा सॉफ्ट ही डो तैयार कीजिएगा। और मैं हाथ में पन्नी लगा ली हूँ क्योंकि हार्पिक यूज़ की हूँ। अगर आपके पास ग्लव्स है, ग्लव्स यूज़ कर लीजिएगा क्योंकि हार्पिक यूज़ कर रहे हैं तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि कई बार साग भाजी कट करते समय उंगली कट जाती है या किसी भी तरह की हाथ में अगर इचिंग हो रही है, प्रॉब्लम्स हो रही है, तो आप हार्पिक छुएंगे तो आपको दिक्कत हो सकती है। तो इसलिए आप कैरी बैग यूज़ कर लीजिए या फिर ग्लव्स है तो ग्लव्स पहन लीजिए। अब ले लेना है आपको पेपर, तो जितने जगहों पे रखना है तो आप उतने लड्डू बना लीजिए, छोटे-छोटे या बड़े-बड़े लड्डू बना सकते हैं और उसे पेपर पे रख के आपको सारी जगहों पे रखना है। कुछ बातों का ध्यान रखिएगा, जैसे कि कई लोग घर में कूड़ा कबाड़ बहुत ज़्यादा रखते हैं, वेस्ट चीज़ें घर में रखते हैं, तो उससे बहुत सारी दिक्कतें आती हैं। जैसे कि अनेकों तरह के कीड़े मकोड़े उसमें छुप के बैठे रहते हैं और फिर ये घर में निकल के उत्पात मचाते हैं। चूहा भी वहीं पे छुप के बच्चे देते हैं और इनकी संख्या बढ़ती है, फिर पूरे घर में ये उत्पात मचाते हैं। तो कूड़ा कबाड़ घर में इकट्ठा करके ना रखें, घर में बहुत सारा सामान भी भर के ना रखें, क्योंकि ऐसी जगहों में वो छुप के बैठते हैं, क्योंकि वहाँ पे रोशनी नहीं जाती है, स्पेस कम होती है, तो वहाँ पे सफाई भी नहीं होती है डेली डेली, और जिस वजह से वहाँ पे छुप के बैठते हैं और रात होने के बाद ये निकल के पूरे घर में घूमते रहते हैं। और अगर आप स्टोर रूम में बहुत सारा सामान रखे भी हैं तो बीच-बीच में उसकी साफ़ सफाई करते रहें, क्योंकि अगर इंसानों का आना जाना वहाँ रहता है तो वहाँ पे चूहा कम छुपते हैं। और बीच-बीच में अगर आप सफाई करते रहते हैं तो अगर चूहा ने अगर बच्चा दिया है या छुप के वहाँ बैठा हुआ है, साफ़ सफाई करते हैं तो वो वहाँ से निकल के भाग जाते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि इंसानों का यहाँ पे आना जाना है। तो इस बात का भी ध्यान रखना है। जब आप इस रेमेडी को बना के घर में रखते हैं तो खाने पीने की सारी चीज़ों को छुपा के रखना है, क्योंकि खाने पीने की चीज़ें अगर आसानी से चूहा को मिल जाती है तो फिर ये सॉल्यूशन को नहीं खाएगी। अगर खाने पीने की चीज़ें नहीं मिलती है तो फिर मजबूरन इस सॉल्यूशन को वो खाएगी और खाने के बाद उसे दिक्कत होने वाली है। तो मैं छोटे-छोटे लड्डू बना ली हूँ काफ़ी सारे। मैं सिर्फ दो जगहों पे रखने वाली हूँ क्योंकि मेरे घर में चूहा नहीं है। अगर आपके घर में है या ज़्यादा चूहा है तो आप एक-एक लड्डू सारी जगहों पे रख सकते हैं। तो मैं इसे दो भाग में डिवाइड कर देती हूँ और उसके बाद दो जगह इसे मैं रखने वाली हूँ।
तो इसी पेपर के मैं दो टुकड़े कर लूँगी और फिर इसे दो जगहों पे रखूँगी। आप एक एक लड्डू करके भी रख सकते हैं। अब लास्ट में मैं एक ऐसी चीज़ रखने वाली हूँ जिससे कि चूहा इस सॉल्यूशन को खाने के लिए आएगी। चूहा जब आप चूहा को खाने के लिए सामने से कुछ देते हैं तो वो नहीं खाती है, क्योंकि उन्हें लगता है कि इसमें कुछ है। और दवाई भी जब आप देते हैं चूहा को खाने के लिए तो आप देखेंगे खाने पीने की चीज़ों में मिला के देते हैं, फिर भी वो नहीं खाती है कई बार, क्योंकि उन्हें खाने पीने की चीज़ें मिल जाती है और तो वो सॉल्यूशन को नहीं खाती है। तो आपको क्या करना है, थोड़ा सा वाइट कोलगेट पेस्ट इसमें रखना है। आप चाहें तो लड्डू पे भी थोड़ा थोड़ा आप कोलगेट पेस्ट लगा सकते हैं, क्योंकि कोलगेट पेस्ट मीठा होता है और इसकी खुशबू भी अच्छी होती है। तो आप थोड़ा सा अगर कोलगेट पेस्ट लगा देते हैं तो इसकी खुशबू को सूंघ के चूहा इस सॉल्यूशन के पास आएगी और फिर इस सॉल्यूशन को खाएगी और खाने के बाद उसे प्रॉब्लम्स होने वाली है। तो आप लड्डू पे थोड़ा थोड़ा लगा दीजिए या फिर लड्डू के बीच में थोड़ा रख दीजिए। तो मैं लड्डू के बीच में ही इस तरह से रखी हूँ वाइट कोलगेट पेस्ट को और अब इसे मैं दो जगह पे रखूँगी। अगर आप स्टोर रूम में अनाज स्टोर करके रखते हैं तो वहाँ पे भी इस तरह से पेपर पे लड्डू रख के और आपको चार से पाँच दिन के लिए इसे छोड़ देना है। कई बार होता है कि सॉल्यूशन हम रख तो देते हैं लेकिन चूहा तुरंत उस सॉल्यूशन को नहीं खाती है। तो आपको खाने पीने की चीज़ों को छुपा के रखना है, जिससे कि अगर चूहा उस दिन नहीं भी खाती है, खाने पीने की चीज़ें उसे नहीं मिलेगी तो मजबूरन वो अगले दिन या किसी भी दिन इस रेमेडी को ज़रूर खाएगी। और घर में अगर छोटे बच्चे हैं तो उनकी पहुँच से भी दूर रखना है। जैसे ये टेबल है तो टेबल के नीचे थोड़ी सी स्पेस होती है, उसी के अंदर चूहा छुप के बैठे रहते हैं, क्योंकि वहाँ पे रोशनी नहीं जाती है, झाड़ू नहीं जाती है, तो जिस वजह से साफ़ सफाई नहीं हो पाती है। तो आपको ऐसे ही जगहों पे रखना है जिससे कि बच्चों की पहुँच से भी दूर रहेगी और चूहा को जब भी ये रेमेडी दिखाई देगी तो वो खाएगी। यहाँ पे बेड रखा हुआ है और यहाँ शूज रैक भी रखा हुआ है, तो इसके नीचे भी स्पेस बहुत कम है, यहाँ पर भी चूहा छुप सकता है। तो ऐसे ही जगहों पे आपको सॉल्यूशन को रखना है और रखने के बाद तीन से चार दिन तक उसको वहीं पे रहने दीजिए, जिससे कि चूहा जब उसको लगेगा वो खा लेगा और खाने के बाद उसे दिक्कत होगी तो वो घर छोड़ के भागेगा। बहुत ही बढ़िया और पावरफुल सॉल्यूशन है। घर की साफ़ सफाई का भी आपको ध्यान रखना है, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। तो कैसा लगा आपको ये पावरफुल सॉल्यूशन कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। Bye bye, take care.